वारानसी में 25 अक्टूबर को प्रधान मंतिर नरेंदर मोदी के जन सभा के लिए चिनहित खेट के मालिकों को मुआफ़ा नहीं मिलने के सूचना को प्रशाशन ने गंभीरता से लिया था और जिलाधिकारी कौशल राज शर्मा ने चेक के साथ किसानों की फोटो भी साजा कर कहा था कि सोशल मीडिया पर अपभा फैलाने बालों से शक्ती से निप्टा जाएगा दरसल विभिन दलो और संगठोनों ने किसानों की खड़ी फसल काटने और उचित मुआफ़ा नहीं मिलने का मुद्दा उठाया था तो कुछ लोगों ने हरी फसल कटने का वीडियो सोशल मीडिया पर साजा कर सवाल खड़ा करना शुरू कर दिया था इस पर जिलालिकारी ने मीडिया से बताया था कि फसल की छती पूर्टी किसानों को दी जा रही है किसानों ने मुआफ़ा के लिए बुदवार को स्टी एम राधा तलाव उधाय भान सिंग को पत्रक दे कर मांग की उधर पुर्वांचल किसान यूनियन के अध्याक्षय योगी रासिंग पटेल ने मुआफ़ा राशी मय ब्याज किसानों को 75 घंटे के अंदर त्रीने की मांग की है अन्यथा आंदोलन की चेताबनी दी है लेकिन मोदी जी एरपोर्ट से रास्ते वायरोड आने वाले थे कारकरम अस्तल पर लेकिन आज तब उनके लिए वहां पहली पैड़ पार्किंग की जोस्ता अलग से लगभ चालिक पचाज जमीन किसानों की फसल काड़ करके लिया लेकिन आज तक उन किसानों का गौालजा नहीं मिलाएलग वल क्यावन पार्किसान है और खिसानों सम्म्लों को ने बात किया है और मैं वाराट से जिलेम महुदर से कहला जाता हूँ कि आपने तो उस दोर में कहा था कि जब किसान हमगाबा कर रहे तो आप कह रहे थे किसानों को वर गलाया ने पेश है News Bucket Hindi मासिक पत्र का पढ़ें इस महीने की पूरी खबर विस्तार से हमारे News Bucket की मैगजीन में हमारी इमैगजीन को मुफ्त में पढ़ने के लिए अभू लॉग इन करें www.newsbucket.in पर इसके अलावा रोज की ताजा खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चानल को तुरन सब्सक्राइब करें